जैसे जैसे चुनावी साल पास आते जा रहे हैं, छोटे से लेकर बड़े नेता मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे माथा टेकने पहुंच रहे हैं। चाहे बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह हो या कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी या फिर पीएम मोदी की ही बात कर लीजिए, मंदिर मस्जिद के बहाने सभी अपने लिए चुनावी माहौल बनाने में लगे हैं। आपको बता दें कि चुनावी प्रदेश मध्य प्रदेश में पीएम मोदी पहले ही इंदौर में दाऊदी बोहरा समुदाय से मिलकर उस समुदाय को प्रभावित कर चुके हैं। तो मौके की नज़ाकत को देखते हुए इन दिनों राहुल गांधी भी मध्य प्रदेश पहुंच गए हैं।
कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी इन दिनों चुनावी प्रदेश मध्य प्रदेश में हैं और मंगलवार को उन्होंने ग्वालियर के किला परिसर के गुरुद्वारे में पहुंचकर मत्था टेका और सिरोपा भी लगाया। उन्होंने गुरुद्वारे में दान देने के लिए जब जेब से 500 रुपए का नोट निकाला, लेकिन साथ में मौजूदा सांसद ज्योतिरादित्य ने उन्हें आचार संहिता का हवाला दिया और राहुल ने नोट वापस जेब में रख लिया। वह यहां करीब 10 मिनट तक रहे। इससे पहले राहुल ने सोमवार को दतिया में पीताम्बरा पीठ, ग्वालियर के अचलेश्वर मंदिर में पूजा अर्चना और मोती मस्जिद में इबादत भी की थी। गुरुद्वारे में मत्था टेकने के बाद राहुल ने मंगलवार को पहले श्योपुर और इसके बाद सबलगढ़ और जौरा में तीन जनसभाएं की। इसके बाद जौरा से मुरैना होते हुए बानमोर में 46 किलोमीटर लंबा रोड शो किया। श्योपुर, सबलगढ़ और जौरा में राहुल ने शिवराज और केंद्र सरकार पर हमलावर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश महिला अत्याचार, कुपोषण और किसानों की आत्महत्या और युवाओं की बेरोजगारी के मामले में पहले नंबर पर है, तो विकास के मामले में प्रदेश आखिरी नंबर पर है। लगे हाथ राहुल ने मध्य प्रदेश की जनता से कोई चुनावी वादे भी कर डाले। राहुल ने कहा, ना मैं मोदी की तरह कोई वादा करूंगा, ना शिवराज की तरह कोई घोषणा, जो कहूंगा वो करूंगा। दस दिन में किसानों का कर्ज माफ होगा। कांग्रेस का मुख्यमंत्री 24 घंटे युवाओं के लिए काम करेगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों को रोजगार दिलाएगा। राज्य सरकार के साथ केंद्र सरकार पर जोरदार हमला करते हुए राहुल ने कहा कि प्रदेश में छोटे से छोटे कामों के लिए रिश्वत देनी पड़ती है, नीचे से ऊपर तक चेन बनी हुई है और चेन मुख्यमंत्री और उनके परिवार के लोगों से जुड़ी हुई है। व्यापम घोटाले का उल्लेख करते हुए राहुल ने कहा कि इसके प्रमुख आरोपों की भी रिपीट इसे प्रमुख आरोपी अभी भी खुले में घूम रहे हैं। ई ट्रेंडिंग भी ऐसा ही एक घोटाला है। खैर, राहुल गांधी ने तो अपना काम कर दिया, लेकिन अब देखने वाली बात तो ये होगी कि बीजेपी की तरफ से कांग्रेस अध्यक्ष को किस तरह का जवाब दिया जाता है। anv news के लिए विनीत शर्मा की रिपोर्ट। देश दुनिया अपने प्रदेश की अन्य खबरों के लिए anv news YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।